Good morning student. Previous video class में हमने क्षितिज पाठ्यपुस्तक का चैप्टर फाइव कृपाराम की हिड़ी राज्य के सोरठा स्टार्ट किया था। प्रीवियस वीडियो क्लास में हमने इस, इन सभी सोरठों के अर्थ कंप्लीट कर लिए थे। आज हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले ऑब्जेक्टिव टाइप से जो क्वेश्चन आंसर है वो देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, राजिया का मूल नाम था। इसमें हमें बताना है कि राजिया का मूल नाम क्या था। आंसर है राजा राम। सेकंड क्वेश्चन है, दूध एवं जल की मिलावट को कौन अलग करता है? कौन अलग करता है? आंसर है राजहंस। राजहंस दूध एवं जल की मिलावट को अलग करता है। आगे जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है वो है वेरी शॉर्ट टाइप से जो क्वेश्चन आंसर है वो। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, कवि के अनुसार किसके अभाव में कोई कार्य सिद्ध नहीं हो सकता है? कि कवि के अनुसार किसके अभाव में कोई भी कार्य सिद्ध नहीं हो सकता है? आंसर है कवि के अनुसार बल, पराक्रम और हिम्मत के अभाव में कोई भी कार्य सिद्ध नहीं हो सकता है। अगर व्यक्ति के अंदर बल, पराक्रम और हिम्मत नहीं है तो वह कोई भी कार्य में सफल नहीं हो सकता। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, दूध और नीर को कौन अलग अलग कर सकता है? ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में भी आया हुआ है ये क्वेश्चन। दूध और नीर को कौन अलग अलग कर सकता है? आंसर है दूध एवं जल के मिल जाने पर उन्हें राजहंस अलग कर सकता है। कि राजहंस जो है वो ही दूध में मिले हुए पानी को अलग कर सकता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, कवि के अनुसार किन किन का उपाय पहले ही कर लेना चाहिए? यानी कि ऐसे कौन सी चीज़ें जिनका उपाय कवि के अनुसार पहले ही कर लेना चाहिए, यानी कि आरंभ स्थिति में ही उनका उपाय कर लेना चाहिए। आंसर है कवि के अनुसार आग, शत्रु और रोग का उपाय पहले ही कर लेना चाहिए। कि आग, शत्रु और रोग ऐसे हैं कि अगर एक बार अपने प्रभावशाली रूप में आ जाता है अर्थात तेज़ हो जाते हैं तो इन पर काबू पाना असंभव होता है। इसलिए कवि ने कहा है कि आग, शत्रु और रोग का जब आरंभ होता है तभी इन पर इनका उपाय हमें पहले से ही कर लेना चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, कौन सी जगह चंदन के वृक्ष बहु आयत में पाए जाते हैं? आंसर है मलयगिरी पर चंदन के वृक्ष बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, किसके घाव कभी नहीं भरते हैं? अर्थात कवि ने बताया कि किसके घाव कभी नहीं भरते हैं। आंसर है कटुवाणी, अर्थात बुरे वचनों के घाव कभी नहीं भरते हैं। कवि ने बताया था अपने संकलित अंश में कि तलवार के घाव अगर शरीर के ऊपर लगते हैं तो उसे औषधि के द्वारा ठीक किया जा सकता है, लेकिन अगर वाणी के घाव वो सीधे हृदय में घाव करते हैं और वो ऐसे घाव होते हैं जिनका इलाज औषधि से संभव नहीं है, उन्हें कभी भी ठीक नहीं किया जा सकता, वो घाव कभी भी नहीं भरते हैं। यहाँ होते हैं वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर कंप्लीट। अब आगे देखिए शॉर्ट टाइप से question answer. Question number eight, संकलित अंश के अनुसार किस नगर में नहीं रहना चाहिए? कि कवि ने किस नगर में नहीं रहने की सलाह दी है? आंसर है कवि कृपाराम के अनुसार जिस नगर या गांव में गुण और अवगुण में कोई भेद नहीं होता है तथा लोग उन गुणों और अवगुणों के विषय में सुनकर अर्थात उनकी अच्छाई और बुराई को जानकर भी समझने का प्रयास नहीं करते हैं, उस नगर या गांव में नहीं रहना चाहिए। अर्थात जिस नगर में गुण और अवगुणों में कोई भेद नहीं होता है, अर्थात कि जहाँ पर आटा भी एक ही भाव में मिल रहा है तो गुड़ भी एक ही भाव में मिल रहा है और जो आटे का छानस होता है वो भी एक ही भाव में मिल रहा है, तो ऐसी नगर नगरी में रहने का कोई महत्व नहीं है। क्यों? क्योंकि वहाँ गुणों और अवगुणों में कोई भेद ही नहीं है। गुणी व्यक्ति को भी वही समान भाव मिल रहा है और अवगुण व्यक्ति को भी वही मिल रहा है। तो कवि ने कहा है कि ऐसे जहाँ पे गुणों और अवगुणों में भेद नहीं होता है वहाँ उस गांव में नहीं रहना चाहिए। जब बिना गुण तथा विशेषताओं पर ध्यान दिए बिना सभी वस्तुएं या व्यक्तियों से एक जैसा व्यवहार किया जाता है तो स्वाभिमानी व्यक्ति वहाँ निर्वाह नहीं हो सकता। कि स्वाभिमानी व्यक्ति का वहाँ पर उस स्थान पर निर्वाह नहीं हो सकता जहाँ पर कि सभी लोगों को एक समान भाव से देखा जाता है, अर्थात गुणों और अवगुणों में कोई भेद नहीं होता है, उस स्थान पर स्वाभिमानी व्यक्ति कभी भी अपना निर्वाह नहीं कर सकता। ऐसे स्थान पर रहने से तो किसी जंगल में जाकर रहना उचित होता है। कि जो स्वाभिमानी व्यक्ति होता है उसके लिए ऐसे स्थान पे रहने से अच्छा है कि वह किसी निर्जन स्थान पर जाकर रहे जहाँ पर कि ऐसे व्यक्तियों ना हो जिसमें कि कोई भेद ना कर सके गुण और अवगुणों के अंतर्गत। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन। अस्वाभाविक मित्रता से घातक परिणाम होते हैं, संकलित अंश के आधार पर स्पष्ट कीजिए। आंसर है, मित्रता सदा स्वाभाविक रूप में होनी चाहिए। जिसका स्वभाव विरोधी या शत्रुता रखने वाला हो, उससे मित्रता नहीं हो सकती है, अपितु उसके प्राण हानि का भय रहता है। यदि मित्रता स्वार्थ पर आधारित होगी और असमान स्वभाव वाले व्यक्तियों के बीच होगी तो वह अधिक दिन तक नहीं निभ पाएगी। जैसे संकलित अंश में बिल्ली और चूहे में मित्रता होना या उनका एक ही स्थान पर साथ साथ रहना संभव नहीं है। उनमें कभी मित्रता नहीं हो सकती, क्योंकि वह शिकारी और शिकार की मित्रता है। चूहे के लिए यह मित्रता बहुत महँगी पड़ सकती है। बिल्ली कभी भी उसे अपना शिकार बना सकती है। अर्थात कवि संकलित जो पद है उसमें अंश के आधार पर क्या कहना चाह रहा है? कवि कहना चाहता है कि जो ऐसा भाव वाली जो मित्रता होती है ना, वो अधिक समय तक नहीं निभ पाती, यानी कि एक समान स्वभाव वाले व्यक्तियों में ही मित्रता शोभा देती है कि जो जो व्यक्ति जन्मजात से ही शत्रु होते हैं उन्हें हम कितना ही मित्र बनाने की कोशिश करें, लेकिन वो एक समय ऐसा आता है कि वह अपनी मित्रता को भूल जाते हैं और जो है मित्रता भूलकर और वो उसे हानि पहुंचाते हैं। जिस प्रकार से चूहा बिल्ली की मित्रता है, बिल्ली कभी भी चूहे से अधिक समय तक मित्रता नहीं निभा पाती। क्यों? क्योंकि एक समय तक तो वो साथ रह सकते हैं, लेकिन अगर कुछ भी उनमें अनबन हुई या थोड़ा भी कुछ उनमें मित्रता का भाव दूर हो जाता, थोड़ा कुछ होने पर उनका मित्रता का भाव हो जाता है और बिल्ली कभी भी चूहे को अपना शिकार बना सकती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, जन्मजात प्रवृत्तियों में बदलाव असंभव है, संकलित अंश के आधार पर स्पष्ट कीजिए। आंसर है, हर प्राणी जन्म के साथ ही एक विशेष प्रकार का स्वभाव और आवरण लेकर आता है। यह उसका प्राकृतिक गुण होता है, इसे बदल पाना संभव नहीं होता है। संकलित अंश में इसे आक नामक पौधे का उदाहरण देकर सिद्ध किया है। आक जन्मजात कड़वा होता है, उसे चाहे कितने ही मीठे में पका दिया जाए या अमृत से सींचा जाए, लेकिन इसकी कड़वाहट दूर नहीं होती है, क्योंकि वह उसकी जन्मजात विशेषता है और जन्मजात प्रवृत्तियों में जरा भी बदलाव संभव नहीं है। इसी प्रकार ईर्ष्यालु या द्वेषी व्यक्ति के व्यवहार को भी बदल पाना संभव नहीं है। कवि ने संकलित अंश के आधार पर बताया है कि जिनकी प्रवृत्ति जन्मजात से ही होती है, उसके स्वभाव में परिवर्तन लाना असंभव होता है। और कवि ने उदाहरण दिया है आग के पौधे का कि आग का पौधा जो होता है वो जन्म से ही कड़वा होता है, उसे चाहे हम कितने ही दूध में उसे उबाला जाए कि दूध का स्वभाव कैसा होता है, मिठास की, उसमें कोई भी चीज़ बनाई जाए वो ही मीठापन उसमें आ जाता है। लेकिन आग के पौधे को चाहे कितना ही दूध में आप उबाल लिया जाए या कितने ही उसमें मीठे शक्कर के अंदर उसे पका के रखा जाए, अर्थात तो उसे शक्कर में डुबोकर उसे कितना ही रखा जाए, उसे कितना ही अमृत से सींचा जाए, लेकिन अंत तक भी वह अपना कड़वापन नहीं दूर करता, उसमें कड़वापन रहता ही है। उसी प्रकार से जो ईर्ष्यालु व्यक्ति होते हैं और जो द्वेषी भाव के व्यक्ति होते हैं स्वभाव वाले, वो अपनी ईर्ष्या का भाव कभी भी नहीं त्यागते हैं, क्योंकि ये स्वभाव उनके जन्मजात से होता है और उनके इस स्वभाव को बदल पाना असंभव होता है। यहाँ होते हैं शॉर्ट टाइप से क्वेश्चन आंसर कंप्लीट। जो लॉन्ग टाइप से क्वेश्चन आंसर है वो हम कल की क्लास में स्टार्ट करेंगे। आप सभी को वन टू टेन जो क्वेश्चन आंसर अभी करवाए हैं आपके आज की क्लास में, वो आपको फेयर नोटबुक में राइट करना है और साथ में लर्न भी करना है।